ओम शांती, 5th August 2020 की बाब दादा की मुर्ली में से, विराट रूप, सौ प्रतिशत पावन और सौ प्रतिशत पतित, फिर अगली बात ड्रामा, है न, फिर अगली बात सद्गती, और एक बात, एक वाक्य जो बाब ने बीच में कहा था, कि पाँच हजार वर्ष जैसे, जैसे 5000 years back, मैंने जो words इस्तमाल किये थे, जो, जिन अक्षरों में, जिन अक्षर का इस्तमाल करके, मैंने तुम्हें ग्यान दिया था, exact उन्ही words को, मैं आज भी यूज करके knowledge convey कर रहा हूँ, तो इन बातों के उपर चिंतन रहेगा, जैसे बाबा ने कहा कि विराठ स्वरूप की बात, देखे विराठ स्वरूप में एक तो चोटी दिखाते हैं, ये बात हम सब जानते हैं, कि उपर जो है, सबसे टॉप पर चोटी है, चेहरा जो है, उस खाला एरिया है, खास करके feet, इन फाक पूरी ही उपर से लेकर नीचे तक, उसको शूद्र माना चाता है, तो ये चीज विराठ स्वरूप में दिखा तो दिया, लेकिन बाबा इसका बड़ा सरल मीनिंग हमारे सामने रखता है, कि जैसे जैसे नीचे उतर रहे हैं शरीर पे वो actually percentage बता रहा है, body consciousness का, ब्रामणों के लिए बाबा ने आज की मुल्ले में इस्तमाल किया कि ये जो संगम युग है, ये हीरे जैसा युग है, तो इसका कारण है, जो hundred percent soul consciousness है, सो प्रतीशत, एकदम शून्य की अवस्था, परमधाम की अवस्था, वो ब्रामण अनुभू करता है, है न, तो उसे चोटी से designate किया गया कि बिलकुल zero body consciousness, देखिए ब्रामणों को सबसे उंचा दिखाया जाता है, है न, कि चोटी मतलब एकदम zero consciousness of body, अब चेहरे तक बात आई देवताओं के लिए, तो consciousness नहीं है शरीर का, लेकिन understanding है, वो परमधाम वाली जो complete स्थित का अनुभव कह लिजिए, या कह लिजिए, डीप feeling होती है, वो केवल एक योगी अवश्य प्राप्त कर सकता है, उसमें भी शिव योगी, परमधा परमात्मा के दिये हुए ज्यान के साथ जो connected है, है न, परमात्मा शिव के साथ जो connected है, तो उस चीज को बाबा चोटी से व हम लोगे ने बोल ली लिया, कि चेहरा दिखाया, मतलब थोड़ा बहुत understanding body consciousness, आच्छा ठीक है, उसके बाद shoulder पे आये, मतलब थोड़ा और percentage बढ़ रही है, धीरे धीरे, दे अभी मानवाला, धीरे धीरे, बहुत shallow, आप कह लिजिए, उसको negligible भी कहा जा सकता है, और उसके पुद्रपना, यानि 100% body consciousness, और इसी विराट स्वरूप से हम 100% पतित और 100% पावन वाली बात को समझ सकते हैं, कि 100% body consciousness होना मतलब 100% पतित हैं, और 100% soul conscious होना मतलब 100% पावन हैं, तो ये जो जर्णी है, पेरों से लेकर के चोटी तक की, ये जो लाइफ स्टाइल और पूरी माननिताओं का परिवर्तन है, जो पूरे विश्व के लेवल पर होगा और हो रहा है ड्रामा नुसार, वो कारे परमपिता परमात्मा इस समय सर्वश्रेष्ट योग अर्थात संगम योग में कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने ड्रामा को सर्वो परी रखा हैं, कि भई ड्रा का पहले इस्तमाल हुआ, उसी रत का इस्तमाल आज भी हो रहा है, तो अगर रामा शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा के लिए सेम चल रहा है, तो हर मनुष्य आत्मा के लिए सेम चलेगा, इग्जाक्ट सेम, हमारा जो लाइफ है वो अक्यूरेट है, सही गलत का बाबा केता अब छोड़ो, अक्यूरेशी में जाओ, कि इससे अक्यूरेट ड्रामा नहीं बन सकता, इससे अची स्क्रिप्ट नहीं लिखी जा सकती, यही है जो है, यही सत्य है, यही वास्तविक है, फिर इसी से इन्ही अंडिस्टांडिंग को जब हम कॉंशिसनेस में रखते हैं, तो उसी को सदगती कहा जाएगा, उसी को सची गती प्राप्त होना, कहते हैं न, इश्वर की गत्मत न्यारी, इश्वर की गत्मत वही जाने, बिल्कुल यूनिक है, इन बातों को जो जीता है, कॉंशिसनेस में रखता है, उसी को सदगती कही जाएगी, है न, इन बातों को एक सिस्टम के तरीके से या एक क्या लिजए एक नए रिवाज के तरीके से लाइफ में इंप्लिमेंट करने का नाम ही योग है, कनेक्शन में, ओम शान्ती